हेलो फ्रेंड्स, bioworld में आप सभी का स्वागत है। आ जाइए सभी लोग जुड़ जाइए, एक बार ग्रुप में लिंक शेयर कर दीजिए। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। चलिए आज जो है हम लोग बायोलॉजी क्लास अलेवेंथ के जो है एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर एट हमने लिए हैं, जो कि सेल चैप्टर है। और सेल चैप्टर जो है आप लोगों को B.Sc nursing बोलिए या BCECE nursing बोलिए, ठीक, सिर्फ नर्सिंग ही नहीं, उनमें सारे ब्रांच आते हैं, ठीक है। वो अपितु झारखंड पैरामेडिकल के लिए भी, क्योंकि झारखंड पैरामेडिकल में जो है आप लोगों को तीस तीस क्वेश्चन पूछा जाता है, तीस फिजिक्स, तीस केमिस्ट्री और तीस बायोलॉजी पूछा जाता है। तो झारखंड पैरामेडिकल के लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से नीट में भी पूछा गया है। नीट में क्या क्वेश्चन पूछा गया था, पैरामेडिकल में भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए आगे हम डिस्कस करेंगे, इसी में बताते चलेंगे कि कहाँ से आप लोगों को क्वेश्चन पूछा गया है। पैरामेडिकल में भी इस बार जो है बिहार पैरामेडिकल में भी क्वेश्चन पूछा गया। तो चलिए सभी लोग आ गए, एक बार लाइक वाला बटन दबा दीजिए। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं chapter number eight, cell the unit of life. Same चीज़ आपको मिला, लिखा हुआ मिलेगा एनसीईआरटी में, चैप्टर नंबर एट, ठीक है। दोस्तों सेल किसे बोलते हैं? सेल जो होता है, मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में ले लिया हूं तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेल जो है यानी कि जिसको हिंदी में कोशिका बोलते हैं, कोशिका सजीवों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। संरचनात्मक मतलब जो संरचना प्रदान करे और संरचना के साथ साथ जो है क्रियाकलाप भी करे। जैसे हमारी जो दो हाथ और दो टांग है वो क्या है, हमारी संरचना है, मनुष्य की संरचना है, ठीक है। बिना दो हाथ और पैर के जो है मनुष्य की संरचना पूरी तरह से नहीं होगा। अगर दोनों पैर हटा दिया जाए तो क्या उसे एक आप हेल्दी मनुष्य बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते हैं। और यही संरचना जब हम हाथ टांग का काम लेने लगते हैं अपने दैनिक जो कार्य है उसमें, तो क्या कहलाता है, वो क्रियात्मक भी कहता है, ठीक है। इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Cell is the structural and functional unit of living organism, ठीक है। क्या? लिविंग ऑर्गेनिज्म। नॉन लिविंग के लिए तो कोई बात ही नहीं है, कहीं से पैर मार के गड़का दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए बात करते हैं कि ये सेल की जो है खोज कब हुई, किसने खोजा सेल, क्यों हम सेल बोल रहे हैं, ठीक है। तो सर्वप्रथम सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में जो है अंग्रेज वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक, ठीक है, रॉबर्ट हुक का नाम आप बहुत जगह सुने होंगे। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की। अब ये कोशिका क्या होता है वो भी हम आगे आपको बता रहे हैं। कोशिका जो है आपने देखे होंगे जब मधुमक्खी की जो छाता काटी जाती है तो आप लोग देखें जिसको दबा करके क्या निकलता है, मधु निकलता है। तो वही आपको छाता यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, इसी को बोला जाता है कॉर्क सेल, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा लिख लीजिए, इन्होंने जो रॉबर्ट हुक ने जो सर्च करा वो कौन सा सेल था, कॉर्क सेल था, कॉर्क सेल, ठीक। कब सर्च करा, तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है दोस्तों। अब चलिए बात आते हैं सेल पर। सेल इन्होंने कैसे पता चला कि यही सेल है? अरे बैगन आलू को भी तो सेल बोल सकते थे ना, सेल को ही सेल इन्होंने क्यों बोला, कैसे बोला? तो आप लोगों को ये जो दिख रहा है इधर से ग्रीन में, ये दिख रहा है आपको मधुमक्खी का छाता ऐसे ही होता है क्या? मधु, शहद वाला मधु, ठीक है। उनका अगर देखिएगा तो उनका जो संरचना है आपको ऐसे ऐसे नज़र देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसे ऐसे रूम के तरफ से रूम के जैसा बना हुआ आपको देखने को मिलेगा, जिसको इन्होंने क्या कहा, सेलुला कहा। क्या कहा था? सेलुला कहा था, जिसका अर्थ होता है सेल यानी कि खाली कमरा, ठीक है। किसने कहा था? ये यही झोपड़ी वाले बाबा, जिसका नाम है रॉबर्ट हुक, ठीक है। कौन बोले थे? यही बाबा बोले थे कि ये जो सेलुला है, ठीक, सेलुला इन्होंने नाम दिया था सबसे पहले, सेलुला, जिसका अर्थ होता है खाली कमरा अर्थात सेल, ठीक है। सेल इसका नाम दिया गया, इसी को बोला जाता है कॉर्क सेल, ठीक है। और यहीं से आपका बिहार पैरामेडिकल में क्वेश्चन भी आया हुआ था। क्या था क्वेश्चन, याद कीजिए, क्वेश्चन याद आ रहा है? जो लोग दिए होंगे बिहार पैरामेडिकल का एग्जाम तो उनको यहाँ से क्वेश्चन याद आ रहा होगा। आप लोगों को एग्जाम में पूछा गया था मोम है, यानी कि मोम क्या है। तो दोस्तों ऐसे इससे जब अगर आप निचोड़ निचोड़ के पूरा जो है दबा दबा के सारा का सारा मधु निकाल लीजिएगा, उसके बाद जो ये बचती है उसको सिंथेसाइज करके मोम बनाया जाता है, ठीक है। तो उनमें जो है क्या होती है, हाइड्रोकार्बन वाली गुण होती है, ठीक है दोस्तों। तो यही होगा आपका आंसर भी वहाँ पर। तो याद रखिएगा कि सेल का खोज किसने किया था सर्वप्रथम, रॉबर्ट हुक ने किया था। रॉबर्ट हुक ने जिस सेल का खोज किया, क्या वो जीवित था? बिल्कुल नहीं, डेड सेल था, जिसे कॉर्क सेल कहा जाता है। कॉर्क सेल क्या है? तो मोम के सेल को क्या बोला गया, कॉर्क सेल बोला गया, ठीक है दोस्तों। सेल का जो पहला टर्म दिया गया था सेलुला दिया गया था। देखिए ध्यान से, क्योंकि B.Sc nursing वगैरह में जो है क्वेश्चन की जो मात्रा होती है यानी कि नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होती है, तो क्वेश्चन उठाया कहाँ से जाए, तो ऐसे छोटे छोटे टर्म को पकड़ा जाता है, इसीलिए मैं थोड़ा सा डीप में पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। चलिए, तो यहाँ तक बात आ गई नॉन लिविंग सेल की इन्होंने खोज कर ली, तो अब तो लिविंग सेल की खोज होनी है। एक ने कर लिया तो दूसरा ने आगे बढ़ा, साइंटिस्ट की कमी थोड़ी ना है, सब ऐसे ऐसे झोपड़ी वाले बाबा सब बैठे हुए थे। तो उन्होंने खोज करा, उसमें एक आगे निकल के आए ल्यूवेन हुक। ल्यूवेन हॉक ने जो है सर्वप्रथम लिविंग सेल का खोज करा, ठीक है। किसने करा? ल्यूवेन होक ने सर्वप्रथम लिविंग सेल का खोज करा। कब करा? तो दोस्तों सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। कब करा लिविंग सेल का खोज? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। सॉरी सोलह सौ पैंसठ में तो जो है सर्वप्रथम जो है सेल की खोज हुई हुई थी। ल्यूवेन हॉक ने कब करा था सेल? सोलह सौ तिरासी ईस्वी में, ठीक है। सोलह सौ तिरासी ईस्वी में इन्होंने जीवित यानी कि लिविंग, लिविंग सेल की खोज करा, ठीक है। किस किस चीज़ों में? माइक्रोस्कोप के सहायता से इन्होंने जीवाणु में, प्रोटोजोआ और रेड ब्लड सेल जो होते इन सबों को इन्होंने देखा, ठीक है। अब बात आती है माइक्रोस्कोप का। तो माइक्रोस्कोप का आविष्कार किसने किया? तो उन्नीस सौ पचास ईस्वी में, सॉरी पचास सौ नब्बे ईस्वी में, ठीक है। थोड़ा सा मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे माइक्रोस्कोप, ठीक। माइक्रोस्कोप की खोज जो है कब हुई है? पंद्रह सौ नब्बे ईस्वी में। किसके द्वारा खोजा गया था? तो जेड जेंस और एच जेंस, ठीक है। जेड जेंसन और एच जेंसन के द्वारा जो है माइक्रोस्कोप का खोज किया गया था। लिख दूं क्या? चलिए लिख देता हूं, जेड जेंसन और इसी में एक बार जो है एच जेंसन लगा दीजिए, दोनों भाई थे। इन दोनों ने मिलकर के माइक्रोस्कोप की खोज करा। उसके बाद जो है ल्यूवेन हॉक साहब ने जो है कई सारे प्रयोग किए। उसके बाद जो है इन्होंने कौन-कौन से जीवाणु की कोशिका की खोज की, रेड ब्लड सेल की खोज की, ठीक है, कई सारे जो है इन्होंने खोज करा। फिर जो है कई सारे साइंटिस्ट फिर उछल उछल के आगे आए और उसमें से एक थे रॉबर्ट ब्राउन, ठीक है। रॉबर्ट ब्राउन साहब ने बोला कि चलो तुम लोग इतना कर लिए तो और भी हम करते हैं। सेल को फाड़ फोड़ के इन्होंने देखा कि प्रत्येक कोशिका जो हो रही है उसमें उसके जो बीच में एक गोला टाइप से दिख रहा है, गोला टाइप से दिख रहा है, जिसको इन्होंने क्या बोला, न्यूक्लियस अर्थात केंद्रक बोला, ठीक है। तो आप लोगों से पूछा जा सकता है केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस की खोज कब हुई? अठारह सौ इकतीस ईस्वी में खोज हुई। किसने करा?
तो रॉबर्ट ब्राउन ने करा। ठीक है, दो क्वेश्चन यहाँ से दिमाग में रखिएगा, दो तीन क्वेश्चन। न्यूक्लियस की खोज किसने करा? रॉबर्ट ब्राउन ने करा। कब करा? 1831 ईस्वी में करा। ठीक है, किसकी सहायता से करा? तो माइक्रोस्कोप की सहायता से करा। माइक्रोस्कोप का खोज किसने किया? जेड जेनसन और एच जेनसन ने मिलकर करा। कब करा? 1590 ईस्वी में करा। ठीक है दोस्तों, याद रहेगी इतना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अब जब न्यूक्लियस की खोज हो चुकी थी तो सभी ने जो है अब सेल का खोज हर एक हर एक दिशा में करना स्टार्ट कर दिया कि इनका सेल देखते हैं कैसा है। अब कोई मतलब मान के चलिए कि प्लांट है तो कोई सर्च करना स्टार्ट कर दिया कि प्लांट का सेल कैसा होता है। ऊपर वाले जो वैज्ञानिक सब दिए थे कहीं वो कुछ गलत तो नहीं बता दिए, तो सबने सर्च करना स्टार्ट करा। तो उसी में दो साइंटिस्ट थे जो कि हिट कर गए। पहले का नाम है जे स्लाडेन, आप बोल सकते हैं जेकब स्लाडेन उसका पूरा नाम है, आप जे स्लाडेन बोल सकते हैं। और दूसरा था टी श्वान, ठीक है, टी श्वान, इसका जो है थियोडर जो है साइलेंट हो जाता है, टी श्वान आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो जेकब स्लाडेन यानी कि जे स्लाडेन जो थे वो आपको क्या थे, हम बता रहे हैं कि वो थे बोटनिस्ट। कौन थे वो? बोटनिस्ट थे। ठीक है, लिख दो यहाँ पर बोटनिस्ट, मैंने हिंदी में लिख दिया हूँ। वनस्पति विज्ञान, वनस्पति वैज्ञानिक को क्या बोलते हैं हम लोग? बोटनिस्ट बोलते हैं। ठीक है, बोटनिस्ट। ठीक, जर्मन बोटनिस्ट जेकब ने कहा था, जेकब स्लाडेन ने कहा कि पौधे का जो शरीर होता है वो भी सूक्ष्म कणों से मिलकर के बना होता है। पौधे का जो शरीर है वो भी कई सारे छोटे छोटे सेल्स से मिलकर के बना होता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि सेल का खोज स्टार्ट हो गया था तो सबसे पहले अगर पूछा जाए कि बोटनिस्ट यानी कि पौधे में सेल की खोज किसने की, तो क्या हो जाएगा? जेकब स्लाडेन ने की। ठीक है, कब करा? तो 1838 ईस्वी में। ठीक है, याद रखिएगा कब करा, तो 1838 ईस्वी में। इसी प्रकार फिर जो है स्लाडेन नाम के भी जो है एक जूलॉजिस्ट थे। ठीक है, यहाँ पर प्राणी विज्ञान को क्या बोलते हैं? जूलॉजी बोलते हैं ना, जूलॉजिस्ट बोलते हैं प्राणी विज्ञान के साइंटिस्ट को। ठीक है, तो टी श्वान नाम के जो है एक जूलॉजिस्ट थे, उन्होंने भी कहा कि जंतुओं यानी कि एनिमल सेल जो होती है वो भी क्या होती है, छोटे छोटे सेलों की बनी होती है। जंतुओं की भी जो कोशिका होती है वो छोटे छोटे सेलों से मिलकर के बनी होती है। ठीक है, तो अब दोनों का हो गया, ये बोल रहा था मेरा भी सही है, ये बोल रहा था मेरा भी सही है, बात था कि दोनों का सही था, तो दोनों को मिला करके एक न सेल थ्योरी होना चाहिए। ऐसा थोड़े ना है कि 10 गो सेल थ्योरी होना चाहिए, नहीं तो आज हम लोग पढ़ते कि टी श्वान का सेल थ्योरी ऐसा था और जो है जेकब सॉरी <laughs> जेकब स्लाडेन का सेल थ्योरी ऐसा था और टी श्वान का सेल थ्योरी ऐसा है, ऐसा नहीं ना। तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने मिला और बोला कि देखिए दोनों का तो सेल सेल थ्योरी एक ही है, एक का एनिमल के लिए है और एक का प्लांट के लिए है, लेकिन दोनों का तो यही कहना है ना कि प्लांट भी जिस छोटे छोटे इकाइयों से मिलकर के बना हुआ है उसको सेल बोल रहे हैं, और एनिमल का भी जो शरीर है जिस छोटे छोटे जो है इकाई से अर्थात सेल से मिलकर के बना हुआ उसे हम लोग कोशिका अर्थात सेल कहते हैं। तो ऐसा क्यों ना हो कि दोनों की थ्योरी को मिला दिया जाए, R H S equal to L H S, ठीक है, दोनों को मिला दिया जाए और दोनों को मिला करके क्या बोल दिया जाए, सेल थ्योरी, क्योंकि दोनों ने कोशिका का ही खोज किया है, एक ने प्लांट में किया है और एक ने एनिमल में किया है, ठीक है। तो दोनों को मिला करके क्या कह दिया गया, सेल थ्योरी का नाम दे दिया गया, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सेल थ्योरी क्या है। सेल थ्योरी, सेल थ्योरी कहता है दोस्तों all living organism are composed of cells and products of cell, ठीक है। प्रत्येक सजीव का निर्माण जो है या तो वो कोशिका से होता है, थोड़ा सा मैं कलर चेंज कर लूँ, या तो वो कोशिका से होता है या कोशिकाओं के उत्पाद से होता है। उत्पाद का मतलब हुआ कि कई सारे कोशिका मिलकर के एक समूह बना लेती है जिसके द्वारा, ठीक है। हमारे जब ह्यूमन के आप देखते होंगे तो पहले क्या होता है, सेल, सेल से टिश्यू बनता है, टिश्यू से टिश्यू सिस्टम बनता है, उसके बाद ऑर्गन बनता है, फिर ऑर्गन सिस्टम बनता है, फिर जाकर के एक ह्यूमन बॉडी का निर्माण होता है, ठीक है, या किसी भी बॉडी, लिविंग बॉडी का निर्माण होता है। तो उसी प्रकार से सेल थ्योरी भी आया कि प्रत्येक सजीव का निर्माण जो है वो कोशिका से होता है। अगर कोशिका से नहीं, क्योंकि बड़ा अगर ऑर्गेनिज्म है या बड़ा जीव है तो आप उसको कोशिका नहीं बोलिएगा, तो कोशिका के उत्पाद बोल दीजिए, कई सारे कोशिका मिल करके जो बनते हैं, ठीक। तो सेल थ्योरी हमारे सामने आया, all living organisms are composed of cells and product of cells, ठीक है। तो सेल थ्योरी को याद रखिएगा, कहीं पर भी आपसे पूछा जा सकता है, किसी के द्वारा भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके टर्म को याद रखिएगा कि ऑल ऑर्गेनिज्म जो है वो किस चीज़ से बना होगा, या तो सेल से बना होगा या सेल के प्रोडक्ट से बना होगा, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों हमने ले लिया। अब इतना बात आ गया सामने, अब साइंटिस्ट थी, अब सबने सवाल उठा दिया कि ठीक है चलो मान लिए कि हम सेल से बना है, ठीक है, मान लिया कि हमने सेल से बना है, इतना इतना एक एक ऑर्गेनिज्म है, ये ये जिंदा ऑर्गेनिज्म है, और कुछ दिनों बाद ये इतना बड़ा हो जाता है, ये कैसे हो जाता है ये बताओ, ये कैसे हो जाता है ये बताओ। तब एक वैज्ञानिक आया जिनका नाम है रूडोल्फ विरचो, ठीक है। रूडोल्फ विरचो ने बताया कि जनाब सेल जो है ना ये डिवीजन करता है, ठीक है, अपने आप में बंटवारा करता है। जैसे आप देख रहे हैं कि पहले पिताजी का एक घर था, एक घर में दो भाई थे तो दोनों रहते थे, जब दोनों की शादी हुई, पत्नियां आई, दोनों अलग हुए, तो वैसे वैसे दो घर बन गया, ठीक है। उसी प्रकार सेल में जब उनके आंतरिक में जो जो भी उनके मटेरियल्स रहते हैं वो अगर डबल होने लगते हैं फिर सेल क्या होते हैं, डिवाइड होकर दो सेल बन जाते हैं एक से, ठीक। तो रूडोल्फ विर्चो साहब जो थे उन्होंने ये चीज़ रखा। चलिए रूडोल्फ विर्चो साहब के बारे में जानते हैं। रूडोल्फ विर्चो साहब ने कहा था, कब कहा, डेट आपको याद होनी चाहिए, 1855। कब? 1855। रूडोल्फ विर्चो साहब ने बताया कि नई कोशिका जो है, ठीक है, जिसके वजह से इतना बड़ा से इतना बड़ा हो गया, ठीक है, ये तो कोशिका का ही है, लिविंग सेल जो है कोशिका का ही बना रहता है, इतना बड़ा से जो इतना बड़ा हो गया तो इसमें कुछ नई सेल आई होगी तभी ना बढ़ा है। तो नई कोशिका जो है पहले से मौजूद कोशिका के विभाजन से उत्पन्न होता है, ये पॉइंट याद रखिएगा। नई कोशिका जो है वो पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से उत्पन्न होता है। पहले मान लीजिए एक सेल था और ये जो है डिवाइड करके दो सेल बन गया, तो लंबाई बढ़ा कि नहीं बढ़ा, लेकिन है तो पुराने सेल से ही ना बना है नया सेल, बताइए। तो इन्होंने एक टर्म दिया जिसका नाम है, यहाँ पर आप बहुत ही अच्छा है टर्म याद रखिएगा, a cells arise from pre existing cells, sorry all cells arise from pre existing cells. जितने भी सेल्स होते हैं वो एराइज मतलब जन्म लेते हैं प्री एग्जिस्टिंग सेल्स, मतलब पहले से उपस्थित कोशिकाओं से ही नया कोशिका बनता है। और इन्होंने एक टर्म दे दिया जो कि नीट में आपको पूछा जा चुका है एक बार, ठीक है, omnis cellula e cellula, omnis cellula e cellula term was given by, यानी कि ये टर्म किसके द्वारा दिया गया, तो उसका आंसर क्या हो जाता है, रूडोल्फ विर्चो के द्वारा दिया गया। कब दिया गया? 1885 ईस्वी में। किस परिप्रेक्ष्य में दिया गया कि प्रत्येक नया सेल जो है वो पुराने सेल से ही उत्पन्न होते हैं। कैसे उत्पन्न होते हैं? तो कोशिका विभाजन के द्वारा उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात आ गई कोशिका विभाजन की, ठीक है दोस्तों, अभी तक आपने समझा कि कोशिका क्या है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं हम लोग कि सेल क्या होता है, सेल में क्या-क्या होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चित्र के द्वारा थोड़ा सा सेल को समझते हैं, फिर हम लोग जो है प्लांट सेल और एनिमल सेल को अलग-अलग समझेंगे। अभी हम थोड़ा सा जो है सेल के बारे में देख लेते हैं। मान लीजिए किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का छोटा से छोटा, कितना भी छोटा कीजिए, उनका जो एक छोटा सा पीस होगा वो क्या कहलाएगा, सेल कहलाएगा। और एक सेल के अंदर क्या सब होगा वो देख लीजिए आप। ये साइड में जो लेयर दिख रहे हैं वो आपको मेम्ब्रेन कहलाता है, बाउंड्री जो है वो क्या कहलाता है, मेम्ब्रेन कहलाता है, ठीक है।
और बात करें हम प्लांट सेल में तो इससे साइड में भी एक बाउंड्री होता है, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, सेल वॉल बोला जाता है। प्लांट में बात करें तो प्लांट में देखते होंगे कि आप जब उन पर जो है ऐसे हाथ रखते होंगे तो एक सूखा सूखा सा जो है आपको बाहर से मिलेगा जो कि सेल वॉल होता है। लेकिन एनिमल में बात करें तो मुलायम सॉफ्ट वाला चमड़ी होता है जिसे स्किन, चमड़ी नहीं स्किन, जिसे क्या बोलते हैं, मेम्ब्रेन बोलते हैं। मेम्ब्रेन बाउंड्री के अंदर जो है अपना पानी वानी सब कुछ रहेगा, ठीक है, पानी वानी रहेगा जिसको क्या बोला गया है, साइटोप्लाज्म बोला गया है। इस पानी में जो थोड़ा सा जो है तैरते हुए कुछ कुछ आपको जो है ऑर्गेनेल दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। ऑर्गेनेल का नाम है राइबोसोम, लाइसोसोम, ठीक, गोल्जी बॉडी जिसको गोल्जी अपरेटस के नाम से भी जाना जाता है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। उसके बाद जो है आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा न्यूक्लियस, ठीक है। सेल के बीच में जो है एक गोलाकार, जो कि किसने बताया था, बताइए बताइए किसने बताया था कि प्रत्येक सेल में एक गोलाकार जो है संरचना होती है? रॉबर्ट ब्राउन ने, ठीक है। कब बताया था? 1831 ईस्वी में, ठीक है। 1831 ईस्वी में रॉबर्ट ब्राउन ने बताया कि प्रत्येक सेल के अंदर एक गोलाकार संरचना होती है जिसे क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस या केंद्रक बोलते हैं, ठीक है। और इसमें भी एक छोटा सा जो है बिच्चा टाइप का होता है जिसे क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोलस, ठीक है। हम सबको धीरे धीरे पढ़ाएंगे, सेपरेट करके हर चीज़ को पढ़ाएंगे। अभी आपको एक सेल पहचानने के लिए समझा रहे हैं कि सेल क्या होता है, ठीक है। तो आपने देखा कि सेल में क्या-क्या होती है। फिर हम लोग प्लांट सेल और एनिमल सेल को अलग से जो है दोनों के अंदर कौन-कौन से ऑर्गेनेल होते हैं उनको भी पढ़ेंगे, ठीक है। अभी चलिए इससे संबंधित कुछ पॉइंट्स को नोट कर लीजिए, ठीक है। सेल में आपने देख लिया, अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और कुछ सेल्स जो है उनको नोट कर लीजिए, ठीक है। पहला जो है आपको smallest cell, L smallest cell किसे बोला जाता है, को बता सकते हैं? सबसे छोटा सेल, स्मॉलेस्ट मतलब सबसे छोटा, P P L O, NCERT का है ये एग्जांपल, पी पी एल ओ, ठीक है। और माइकोप्लाज्मा, पीपीएलओ क्या है, कोई बता सकते हैं? पीपीएलओ प्लोरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ठीक है, प्लोरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म जो कि बहुत ही छोटा होता है, बहुत ही छोटा, ठीक है। तो पीपीएलओ को क्या बोलेंगे हम? प्लोरोनिमोनिया लाइक, निमोनिया में भी पी से ही स्टार्ट होता है, ठीक है, प्लोरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ये ओ है ऑर्गेनिज्म, और दूसरा जो इसका एग्जाम्पल है माइकोप्लाज्मा, ठीक है, याद रहेगा। अब चलिए लार्जेस्ट पर आते हैं। स्मॉलेस्ट यानी कि सबसे छोटा देख लिया, तो अब लार्जेस्ट भी देखना पड़ेगा, या लॉन्गेस्ट भी बोलिए या लार्जेस्ट बोलिए, ठीक है। तो देख लेते हैं हम लार्जेस्ट, लार्जेस्ट सेल, ठीक है, लार्जेस्ट सेल मतलब सबसे बड़ा, ठीक ना। अभी हम मल्टी सेलुलर की बात नहीं किए, केवल एक सेल की बात किए, ये हम नहीं बोले हैं कि बड़ा सेल, दो सेल या चार सेल वाला, अभी सिंगल सेल की बात हो रही है, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो सेल है वो है ऑस्ट्रिच एग। ऑस्ट्रिच जो है वो क्या है, एक प्रकार का पक्षी है, ठीक है। उसका जो सेल होता है सबसे बड़ा होता है, ठीक ना। तो क्या लिखिएगा, आर एस ओ, अच्छा ठीक है, थोड़ा सा करेक्शन कर देते हैं, ऑस्ट्रिच एग, ठीक है। पृथ्वी पर सबसे बड़ा सिंगल सेल वाला क्या है, सबसे बड़ा एग है, या बोल सकते हैं ये सिंगल सेल वाला सबसे बड़ा सेल है, ठीक है। इसका जो आ, आपको लार्जेस्ट मिलीमीटर में देखिएगा तो आपको हो जाएगा एक सौ सत्तर टू एक सौ पैंतीस एम एम, ठीक है, इतना इसकी मोटाई और चौड़ाई है, ठीक। अब अगर हम बात करें, ये तो हो गया शॉर्टेस्ट और लॉन्गेस्ट हो गया। अब अगर हम बात करें, ये तो छोटा और बड़ा हो गया, और लंबा की बात करें तो लार्जेस्ट हो गया। अब लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट सेल की बात करें तो लॉन्गेस्ट सेल कौन सा है, कोई बता सकते हैं? सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट सेल कौन सा है? ह्यूमन में बात करें तो इन ह्यूमन, इन ह्यूमन में बात करें तो नर्व सेल या न्यूरॉन सेल आप बोल सकते हैं।
या न्यूरॉन, ठीक है। ये जो है सबसे लंबा है। और पता है आपको कि हमारे शरीर में जो है सबसे जो है ज़्यादा लंबी जाल बिछी रहती किसकी, नर्व सेल के। क्यों? क्योंकि ये सेंसिटिव सेल है, इसी में हमें जब कोई काटा चुभ होता है या कुछ भी होती है तो यही हमारे मस्तिष्क को इन्फॉर्म करता है कि आपके बॉडी के इस भाग में ऐसा कुछ हो रहा है, ठीक है। अब चलिए अब हम बात कर लेते हैं, लॉन्गेस्ट की बात आ ही गई है तो इसमें थोड़ा सा मेल फीमेल में भी देख लेते हैं, ठीक है ना। लार्जेस्ट सेल इन वोमेन, अगर वोमेन में बात की जाए तो लार्जेस्ट सेल जो है वोमेन में किसमें हो जाएगा या क्या हो जाएगा, एग्जाम्पल ओवम, क्या हो जाएगा, ओवम हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो बताइए, चलिए इसके बाद अगर हम बात करें आपको कि शेप चेंजिंग सेल कौन सा है जो अपने साइज को यानी कि आकार को घटाते बढ़ाते रहता है, shape changing cell in human body, कौन सा ऐसा मनुष्य के शरीर का कौन सा ऐसा कोशिका है जो अपने आकार को बदलते रहता है, हिंदी वाला लिख लीजिएगा। कौन सी ऐसा कोशिका है जो अपने आकार को बदलते रहता है, ये इसका आंसर कोई बता सकते हैं? डब्ल्यूबीसी, ठीक है। डब्ल्यूबीसी को क्या बोला जाता है, फैगोसाइटिक सेल बोला जाता है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी जो है छोटे छोटे या बोलिए जिसमें मोर्टेलिटी नहीं हो यानी कि गतिशीलता नहीं हो या नॉन फंक्शनल होते जा रहा हो, उसको डब्ल्यूबीसी क्या करता है, खा जाता है, इसीलिए इसको डब्ल्यूबीसी को फैगोसाइटिक सेल भी बोला जाता है। और जैसे ही खाता है तो पेट फूल जाता है, तो साइज इसका बड़ा हो जाता है, और जैसे भूखा जाता है साइज छोटा हो जाता है, तो इसका साइज जो है यानी कि आकार जो है घटते बढ़ते हैं, इसीलिए इसको बोला गया है शेप चेंजिंग सेल, ठीक है। अब बात करते हैं इन सभी के आधार पर जो है सेल को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अगला जो है हेडिंग डाल देना है, Types of cell on the basis of on the basis of nature. कितने टाइप्स के सेल होते हैं? दो टाइप्स के सेल होते हैं, सभी को पता है ना। पहला को क्या बोलेंगे हम लोग? पहला दूसरा किसी को भी कुछ बोल सकते हैं, प्लांट सेल, और दूसरा हमारा क्या हो जाएगा? एनिमल सेल, ठीक है। अब लोग, अब जो है हम लोग प्लांट सेल के बारे में पहले जानेंगे, फिर जो है एनिमल सेल के बारे में जानेंगे। तो ऐसा करते हैं हम प्लांट सेल और एनिमल सेल के साथ जो है दोनों को एक साथ ही लेके चलते हैं, ठीक है। नोट्स हो रही है ना सबकी, अच्छे से नोट बनाते जाइएगा, ठीक है ना, बहुत काम देगी आगे चल के। चलिए हम जो है यहाँ पर इंग्लिश में ही लिखाने की कोशिश करेंगे, जिनको दिक्कत होगी तो आप ज़रूर हमें बताइएगा, ठीक है। लेकिन हम समझाने का भरपूर कोशिश करेंगे ताकि आपको समझने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। चलिए एक तरफ लिख लीजिए प्लांट सेल, प्लांट सेल, और एक तरफ लिख लीजिए एनिमल, एनिमल सेल, ठीक है। देखिए दोस्तों, एनिमल सेल और प्लांट सेल में कुछ कुछ भिन्नता है। कुछ कुछ कैसी भिन्नता है, जैसे सेल वाल हमने बताया कि प्लांट में जो है आप बाहर से हाथ रखिएगा तो एक रुघड़ सा और काड़ा जो है काफ़ी हार्ड जो है वो रहता है बाहर में, सबसे बाहर वाला बाउंड्री वही रहता है जिसको सेल वाल बोलते हैं, ठीक है। क्या बोला जाता है? Cell wall. Plus anti मतलब प्रेजेंट, यानी कि उपस्थित रहता है। प्लांट सेल में जो है सेल वाल क्या रहता है? प्रेजेंट रहता है। प्लस एंटी का मतलब हुआ प्रेजेंट, ठीक है। प्लस एंटी आप लोग भी लिखिए और टाइम बचाइए। और अगर हम माइनस एंटी लगा दे तो अब्सेंट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सेल वॉल अब्सेंट, ठीक है। दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें प्लांट सेल और जो है एनिमल सेल में भिन्नता की, तो सेल मेम्ब्रेन होती है जो हमारा जो ऊपर वाला स्किन होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है, क्योंकि एनिमल में है, एनिमल में लास्ट बाउंड्री जो है उसी की होती है, ठीक है। इसके ऊपर तो कोई रुघड़ सा वो टाइटली वाला नहीं होता ना, तो इसको बोला गया है सेल मेम्ब्रेन, ठीक है।
सेल मेम्ब्रेन। बताइए प्लांट में सेल मेम्ब्रेन होगा? बिल्कुल होगा। तो क्या लिखना है हमें? प्लस एंटी प्रेजेंट, ठीक है। और इसमें भी क्या होगा? सेल वॉल प्रेजेंट होगा, ठीक है, प्लस एंटी, ठीक। उसके बाद हम साइटोप्लाज्म की बात करें तो साइटोप्लाज्म क्या होता है? जैसे हमने बताया कि बाउंड्री के अंदर में कुछ पानी होते हैं, जल होते हैं गाढ़ा, उसमें जो है कई सारे ऑर्गेनेल, लाइसोसोम, राइबोसोम वगैरह क्या करते हैं, तैरते रहते हैं, नहाते रहते हैं, ठीक है। तो उसको क्या बोला गया है? साइटोप्लाज्म, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म को कोशिका द्रव बोलते हैं, ठीक ना। क्या बोलते हैं? कोशिका द्रव। तो लिखिए साइटोप्लाज्म। और जिस सेल में दोस्तों याद रखिएगा साइटोप्लाज्म नहीं, वो सेल जो है नॉन लिविंग हो जाएगा, धीरे धीरे मर जाएगा। प्रोटोप्लाज्म नहीं मतलब डेड सेल। और प्रोटोप्लाज्म क्या क्या होता है? साइटोप्लाज्म और प्लस में न्यूक्लियोप्लाज्म, दोनों को मिला करके क्या बोला जाता है? प्रोटोप्लाज्म। हम आगे बताएंगे कैसे मिला के बोलते हैं, ठीक है। तो साइटोप्लाज्म जो है इसमें भी प्रेजेंट होगा और आपका जो है एनिमल सेल उसमें भी प्रेजेंट होगा, ठीक है दोस्तों। आगे जो है अगला पॉइंट जो है आप ये लिख लीजिए, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस आपने आपको दिखाई पड़ा क्या? न्यूक्लियस आपको दिखाई पड़ा क्या? हमने नहीं बताया था ना कि ये प्लांट का सेल है या एनिमल का सेल है, मतलब दोनों का सेल था। तो क्या हो जाएगा? न्यूक्लियोलस प्रेजेंट, ठीक है। इसमें भी क्या होगा? प्रेजेंट होगा, ठीक है। ये तो था कि सिंपल सा, ठीक है। ये क्या था? सिंपल सी थी एक आपको प्लांट सेल और एनिमल सेल को डिफरेंट करने का एक सिंपल सा मैंने तरकीब लिया था, या छोटा सा बोलिए आपको, आपको दे करके समझाया था मैंने। इससे आगे भी हम लोग जो है अब जो है प्लांट सेल को लेकर के चलेंगे। सेल वॉल क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन क्या होता है, किस चीज़ से बना होता है, साइटोप्लाज्म में क्या क्या होता है, ठीक है। इन सबों के बारे में जो है अब हम लोग जूम पर जो है रात में सात बजे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। हाँ दोस्तों, आज ही शाम में शाम सात बजे जूम पर स्टार्ट होगी। जूम जो है प्ले स्टोर से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। अभी दो डे जो है डेमो क्लास चल रही है, ठीक है। आज और कल जो है डेमो चलेगी, उसके बाद जो है आपको फी जो है दो सौ रुपया देना होगा, उसके बाद ही आप जो है डेली क्लास कर पाएंगे, ठीक है। तो क्लास जो है जूम पर आपको सात बजे से लेकर के नौ बजे तक चलेगी। दो रोज़ आपको डेमो क्लास है, दो रोज़ दो रोज़ में आप देख लीजिए, अगर आपको अच्छा लग रहा है तभी आप एडमिशन लीजिएगा। अगर आप, आपको अच्छा ना लगे, समझने में दिक्कत हो, तो आप जो है पैसा वेस्ट मत कीजिएगा, ठीक है। अगर आपको समझने में कहीं दिक्कत हो तो कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरा पढ़ाने का आइडिया कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं शाम में सात बजे जूम पर।